Hi everyone, welcome to MSP Knowledge Official YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग पूरा का पूरा Respiration One Shot में कंप्लीट करेंगे, साथ ही में हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगाएंगे। और हाँ, तुम लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, फ्री नोट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, तुम लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। तो इसी सब के साथ अब हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम लोग Respiratory system के बारे में जान लेते हैं कि कौन-कौन से ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं Respiration में। तो जब हम लोग सांस लेते हैं तो सबसे पहले एयर पहुंचता है हमारे नेसल पैसेज में, उसके बाद एयर जाता है फेरिंक्स में और उसके बाद लैरिक्स में। लैरिक्स का दूसरा नाम साउंड बॉक्स है, वहीं से ही हमारे साउंड प्रोड्यूस होते हैं। उसके बाद एयर जाता है ट्रैकिया में, जिसे हम लोग विंड पाइप भी कहते हैं, जिसमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर बने रहते हैं। ट्रैकिया डिवाइड हो जाता है ब्रोंकाई में और बाद में ब्रोंकाई भी डिवाइड हो जाता है ब्रोंकियोल्स में, जिन्हें हम लोग एल्वोली कहते हैं। एल्वोली में ही रियल गैसियस एक्सचेंज होता है। एल्वोली के चारों तरफ ब्लड वेसल्स रहते हैं जिनमें ऑक्सीजन पहुंच जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड एल्वोली में वापस चला जाता है। तो एयर जब एल्वोली में पहुंचता है तो उसमें जितना भी ऑक्सीजन होता है वो ब्लड में मिल जाता है और ब्लड का जितना भी वेस्ट मटेरियल यानी कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो एल्वोली में वापस चला जाता है। बाद में जो भी कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो एल्वोली से ट्रैकिया में जाता है, ट्रैकिया से वो नोज के थ्रू वापस बाहर चला जाता है जब हम लोग एक्सहेल करते हैं। और इसी पूरे प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग ब्रीथिंग। एक बार मैं फिर से बता दूं तुम लोगों को, तो एयर सबसे पहले नेसल पैसेज में पहुंचता है, उसके बाद फेरिंग्स में जाता है, फिर लैरिक्स में, फिर ट्रैकिया में, और ऐसे ऐसे करते वो एल्वोली में पहुंचता है। जब एयर एल्वोली में पहुंचता है तो एयर के अंदर जितना भी ऑक्सीजन रहता है वो ब्लड में मिल जाता है और ब्लड के अंदर जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड रहता है वो एल्वोली में वापस चला जाता है और एल्वोली से वो विंड पाइप के थ्रू होते होते नोज से बाहर निकल जाता है जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड होता है, और ब्लड में ऑक्सीजन मिल जाता है और ब्लड के थ्रू होते होते ऑक्सीजन पूरी बॉडी में हमारे पहुंच जाता है। I hope तुम लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं सेलुलर Respiration की। तो सेलुलर Respiration का मतलब होता है कि एक फूड मॉलिक्यूल को तोड़ के उससे एनर्जी पाना। अब देखो, एक मॉलिक्यूल बना कैसे रहता है, बहुत सारे सब्सटेंस से जो कि कनेक्टेड रहते हैं एक बॉन्ड से। तुम लोगों ने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में कि जब भी कोई बॉन्ड टूटता है तो उससे एनर्जी रिलीज होती है। तो Respiration का मतलब ही होता है कि एक मॉलिक्यूल को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देना जिससे कि हम लोगों को एनर्जी मिल सके। Breakdown of simple food in order to release energy inside a cell, this is called cellular respiration. तो अब तक हमने पढ़ लिया कि सेलुलर Respiration क्या होता है। अब हम पढ़ेंगे उसके कितने टाइप होते हैं और ये पूरा प्रोसेस कैसे होता है। तो सेलुलर Respiration तीन टाइप का होता है। पहला हो गया इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, यानी पहले Respiration में हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती। दूसरा हो गया कि लैक ऑफ ऑक्सीजन, जिसमें ऑक्सीजन बहुत कम यूज़ होता है। और तीसरा हो गया प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि जिसमें हमें ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो सेलुलर Respiration तीन टाइप का हो गया। पहले में हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, दूसरे में लैक ऑफ ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है और तीसरे में हमें बहुत सारा ऑक्सीजन चाहिए। मुझे पता है तुम लोगों को अभी ये समझ में नहीं आया, पर तुम लोगों को आगे चल के अच्छे से समझ आ जाएगा। अभी ध्यान से सिर्फ और सिर्फ मेरी बात को सुनो। तो Respiration दो टाइप के होते हैं, पहला हो गया एरोबिक Respiration और दूसरा हो गया एनएरोबिक Respiration. तो जो एरोबिक Respiration होता है वो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होता है। तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में अगर Respiration हो रहा है तो उसको हम लोग एरोबिक Respiration बोलते हैं। वहीं अगर एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में अगर कोई Respiration हो रहा हो तो उसको एनएरोबिक Respiration बोलते हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि एरोबिक Respiration माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। देखो जैसे कि ये एक सेल है, सेल के अंदर एक बीन शेप के ऑर्गेनेल रहते हैं, उनको बोलते हैं हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया। तो जो एरोबिक Respiration है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और जो एनएरोबिक Respiration है वो साइटोप्लाज्म में होता है। तो ये जो सेल के अंदर जितना भी पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं साइटोप्लाज्म। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, एरोबिक माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और एनएरोबिक Respiration साइटोप्लाज्म में होता है। ये चीज़ अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लेना। तीसरा डिफरेंस ये रहता है कि एरोबिक Respiration का एंड प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रहता है और एनएरोबिक Respiration का एंड प्रोडक्ट अल्कोहल या फिर लैक्टिक एसिड मिलता है हम लोगों को। और चौथा पॉइंट ये है कि एरोबिक Respiration में बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है और एनएरोबिक Respiration में कम एनर्जी रिलीज होती है। और लास्ट पॉइंट ये है कि एरोबिक Respiration ज़्यादातर प्लांट और एनिमल में होता है और एनएरोबिक Respiration ज़्यादातर मसल्स, बैक्टीरिया और ईस्ट में होता है। तो ये सारे पॉइंट हो गए एरोबिक और एनएरोबिक के बारे में। आई होप तुम लोगों को एरोबिक और एनएरोबिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देखो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं तुम लोगों को कुछ बातें सेल के बारे में बता दूं जिससे कि तुम्हें आगे के टॉपिक पढ़ने में आसानी हो।
तो मान लो ये जो वाइट कलर का सर्कल है वो एक सेल है। तो सेल के अंदर एक जेली लाइक सब्सटेंस फिल रहता है, उसको हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं। तो जितना भी मैंने येलो कलर से मार्क किया है वो साइटोप्लाज्म है। और सेल के अंदर तुम लोगों को पता ही है कि एक न्यूक्लियस रहता है, और जो मैंने पहले बताया कि उसमें एक बीन शेप का माइटोकॉन्ड्रिया भी प्रेजेंट रहता है। तो सेल के अंदर एक माइटोकॉन्ड्रिया भी रहता है, वैसे कई रहते हैं। तुम लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि सेल किसे कहते हैं, साइटोप्लाज्म किसे कहते हैं, न्यूक्लियस और माइटोकॉन्ड्रिया क्या है। अब हम लोग बात करते हैं कि प्रॉपर Respiration का प्रोसेस होता कैसे है। Respiration मतलब कि एक मॉलिक्यूल को तोड़ के उससे एनर्जी लेना। अब देखो, हम लोगों ने खाना खाया, वो ग्लूकोज के फॉर्म में हमारे बॉडी में स्टोर हो गया। अब हम लोग पढ़ेंगे कि उस ग्लूकोज को तोड़ तोड़ के हम कैसे उससे एनर्जी लेते हैं। तो सबसे पहले हम ग्लूकोज को तोड़ देते हैं पायरुविक एसिड, और इसमें बहुत सारी एनर्जी हम लोगों को मिलती है। और ये सारा प्रोसेस होता है साइटोप्लाज्म के अंदर। तो सेल के अंदर जो जेली लाइक सब्सटेंस है उसको हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं। वहीं पे ग्लूकोज टूट जाता है पायरुविक एसिड और बहुत सारी एनर्जी में, और इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ग्लाइकोलाइसिस। उसके बाद जो पायरुविक एसिड बच गया उसको हम दो तरीके से तोड़ सकते हैं। पहला कि उसको एरोबिक Respiration करके तोड़ सकते हैं और दूसरा एनारोबिक Respiration करके। एरोबिक Respiration में हम लोग उसको ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तोड़ेंगे और एनारोबिक Respiration में हम लोग उसको ऑक्सीजन के एब्सेंस में तोड़ेंगे। और जैसा कि मैंने बताया था कि एरोबिक Respiration होता है माइटोकॉन्ड्रिया में और एनारोबिक होता है साइटोप्लाज्म में। I hope तुम लोगों को इतना सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं एक बार दोबारा से तुम लोगों को समझा देती हूँ। तो सबसे पहले हम लोग ग्लूकोज लेते हैं और ग्लूकोज को तोड़ देते हैं पायरुविक एसिड में, और जिसमें बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है। ये प्रोसेस होता है साइटोप्लाज्म के अंदर। साइटोप्लाज्म क्या था? सेल के अंदर जितना भी जेली लाइक सब्सटेंस था उसको हम लोग साइटोप्लाज्म कहते हैं। उसके बाद इस पायरुविक एसिड को हम दो तरीके से तोड़ सकते हैं। पहला कि हम लोग ये पाथ फॉलो करें, यानी एरोबिक Respiration करें, उसमें हम लोग उसको ऑक्सीजन की मदद से तोड़ेंगे और ये काम होगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। और दूसरा, या फिर हम लोग पायरुविक एसिड को एनारोबिक Respiration के थ्रू तोड़ें, जो ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है, और ये काम होता है साइटोप्लाज्म के अंदर। साइटोप्लाज्म यानी जेली लाइक सब्सटेंस। तो ये पूरा का पूरा एक पाथवे हो गया सेलुलर Respiration के बारे में। अब हम लोग इसी चीज़ को और डिटेल में पढ़ते हैं। अब हम लोग तुम लोगों का एक एनसीईआरटी का डायग्राम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो समझ लो ये वाइट कलर का जो बॉक्स है वो सेल है। अब जो फूड है ग्लूकोज वो सेल के अंदर गया, सेल के अंदर वो ग्लूकोज टूट गया पायरुवेट और एनर्जी में। अब यहाँ पे पायरुवेट और पायरुविक एसिड एक ही बात है, पर तुम्हारी बुक में पायरुवेट यूज़ किया गया है इसलिए मैंने यहाँ पे पायरुवेट नाम यूज़ किया। ये पूरा प्रोसेस कहाँ हुआ?
साइटोप्लाज्म में हुआ और इस प्रोसेस को बोलते हैं ग्लाइकोलाइसिस। तो सबसे पहले हम लोग यही पढ़ते हैं कि अगर इस पायरुविक एसिड को in the absence of oxygen तोड़ा जाएगा तो बनता है इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड और इसमें एनर्जी रिलीज होती है। तो अगर पायरुविक एसिड को ऑक्सीजन के एब्सेंस में तोड़ा जाता है तो इथेनॉल एंड कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और इसका एग्जाम्पल है ईस्ट। इसलिए हम लोग ईस्ट का यूज़ करते हैं केक बनाने में। तो जब ईस्ट के अंदर ये प्रोसेस होता है तो वहाँ पे बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है, इसी की वजह से केक में पफीनेस आती है। तो ये पूरा का पूरा हो गया कि अगर pyruvic acid absence of oxygen में टूटे हैं। अब हम लोग बात करते हैं सेकंड पाथवे की। तो अगर pyruvic acid lack of oxygen में टूटता है तब लैक्टिक एसिड और एनर्जी रिलीज होती है और ये प्रोसेस होता है मसल्स के अंदर। तो अगर कोई बहुत सारा एक्सरसाइज करता है तो उसके मसल्स में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है और तब पायरुविक एसिड टूट जाता है लैक्टिक एसिड और एनर्जी में, और यही लैक्टिक एसिड तुम्हारी मसल्स में स्टोर होता है और इसी को लोग कहते हैं कि बॉडी बन रही है। तो जो लोग बहुत सारा एक्सरसाइज करते हैं तो उनकी बॉडी शेप में आ जाती है इसी लैक्टिक एसिड की वजह से। अब हम लोग बात करते हैं तीसरे पाथवे के ऊपर। अगर pyruvic acid presence of oxygen में टूटता है तो वो कन्वर्ट हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में और इसमें बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है और ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही पायरुविक एसिड टूट जाता है और हम लोगों को कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिलता है। तो ये पूरा का पूरा हो गया सेलुलर Respiration इन डिटेल। ये तुम लोगों ने बहुत ही ज़्यादा डिटेल से पढ़ लिया, इसके बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूरा प्रोसेस तुम लोगों को एनसीईआरटी में दिया गया है एक डायग्राम के फॉर्म में। अब देखो, जो हम लोगों ने फर्स्ट और सेकंड स्टेप पढ़े उन्हीं दोनों स्टेप को हम लोग बोलते हैं एनएरोबिक Respiration और जो हम लोगों ने थर्ड स्टेप पढ़ा उसी को बोलते हैं हम लोग एरोबिक Respiration. तो I hope अब तुम लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा कि एनारोबिक Respiration किसे कहते हैं और एरोबिक Respiration किसे कहते हैं। देखो, पूरे प्रोसेस में मैंने एनर्जी वर्ड यूज़ किया था, तो एनर्जी का सही मतलब है एटीपी। जब भी कोई बॉन्ड टूटता है तो एटीपी रिलीज होती है, इसी को हम लोग एनर्जी बोलते हैं। तो एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। तो अब हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे कि तुम लोगों को टॉपिक के बारे में एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बन जाए। Breakdown of pyruvate to give carbon dioxide, water and energy take place in. तो इसका आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया में ही जब पायरुवेट टूटता है तब कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी रिलीज होती है और इस प्रोसेस को बोलते हैं एरोबिक Respiration.
अगर वो साइटोप्लाज्म में टूटा होता तो उसमें लैक्टिक एसिड या अल्कोहल रिलीज हो रहा होता और इसको बोलते हैं हम लोग एनएरोबिक Respiration. जिन्हें ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया मैं दोबारा से एक बार बता देती हूँ। देखो क्वेश्चन में पूछा था कि अगर हम लोग पायरुवेट को तोड़ें और हम लोगों को कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिल रहा है तो हमें ये बताना था कि ये प्रोसेस कहाँ पे हो रहा है। तो ये प्रोसेस हो रहा है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर और इसी प्रोसेस को हम लोग एरोबिक Respiration बोलते हैं। अगर हम लोगों को एंड में इथेनॉल या फिर लैक्टिक एसिड मिल रहा होता तो ये प्रोसेस साइटोप्लाज्म के अंदर हो रहा होता है और इस प्रोसेस को हम लोग एनएरोबिक Respiration बोलते हैं। तो I hope तुम लोगों को अब अच्छे से ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the respiratory pigment in human being, where is this pigment found. तो रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है हीमोग्लोबिन और वो पाया जाता है रेड ब्लड सेल के अंदर यानी आरबीसी के अंदर। देखो ये जितने भी क्वेश्चन मैं करवा रही हूँ ये सारे पीवाईक्यूज हैं। तो तुम लोगों को लग रहा होगा कि क्वेश्चन तो एमसीक्यू के फॉर्म में आएंगे तो हम लोगों को पीवाईक्यू करने की ज़रूरत नहीं है, पर एक्चुअली में जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उन्हीं को ही तोड़ तोड़ के एमसीक्यू के फॉर्म में तुम लोगों को दे दिया जाएगा। तो इसीलिए जो मैं क्वेश्चन करवा रही हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से समझो। और आरबीसी हेल्प करता है ऑक्सीजन कैरी करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is the rate of breathing in aquatic organism much faster than terrestrial organism. तो ऐसा क्यों होता है कि एक्वेटिक एनिमल ज़्यादा तेज़ी से ब्रीथ करते हैं कंपेयर टू टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म में। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म का मतलब होता है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो लैंड पे रहते हों। तो इसका आंसर ये है कि पहली बात तो ये है कि terrestrial organism oxygen directly air से ऑब्टेन कर लेते हैं, तो इसलिए उनको ज़्यादा तेज़ी से ब्रीथ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दूसरी बात यह है कि एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन पानी में डिज़ोल्व हुआ लेते हैं और पानी में जो ऑक्सीजन डिज़ोल्व होता है वो बहुत कम रहता है, तो इसलिए उनको बहुत जल्दी जल्दी ब्रीथ करना रहता है, जिससे कि वजह से वो अपने बॉडी की डिमांड पूरी कर सकें। तो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म को ज़्यादा तेज़ी से ब्रीथ करने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि वो डायरेक्टली ऑक्सीजन ले लेते हैं एयर से, पर एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म अपना ऑक्सीजन पानी से लेते हैं और पानी में बहुत कम ऑक्सीजन डिजॉल्व रहता है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा फास्ट फास्ट ब्रीथ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि list the characteristic of lung which make it an efficient respiratory surface. तो क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि लंग्स में ऐसी कौन सी खास बात रहती है जिसे कि हम लोग उसे रेस्पिरेटरी सरफेस कहते हैं। हम लोग लंग्स से ही क्यों सांस लेते हैं, स्टमक या हार्ट वार्ट से सांस क्यों नहीं ले सकते? तो पहला पॉइंट ये है कि लंग्स के पास लार्ज सरफेस एरिया होता है और लंग्स ब्रांच्ड रहते हैं। दूसरा पॉइंट ये है it contain extensive network of blood vessel. Lungs के चारों तरफ बहुत सारे ब्लड वेसल्स रहती हैं जिससे कि एयर एक्सचेंज हो सके।
और तीसरा पॉइंट ये है कि इट इज़ थिन, डेडिकेटेड और फाइन। अगर किसी भी मेम्ब्रेन से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड पास करना है तो वो मेम्ब्रेन बहुत पतली होनी चाहिए और बिल्कुल ऐसे ही मेम्ब्रेन होती है एल्वोली की जो कि लंग्स के अंदर रहता है, इसलिए लंग एक इफ़िशियंट रेस्पिरेटरी सरफेस है। तो जैसे कि मैंने तुम लोगों को पहले बताया था कि terrestrial organism direct oxygen atmosphere से ले लेते हैं, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म डिसॉल्व ऑक्सीजन लेते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि प्लांट कैसे Respiration करते हैं। तो प्लांट का Respiration बहुत ही सिंपल रहता है। वो स्टोमाटा से गैसेस एक्सचेंज करवा लेते हैं या फिर लेंटिसेल से गैसेस एक्सचेंज करवा लेते हैं। देखो, स्टेम्स के अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे गैप्स रहते हैं जिनको हम बोलते हैं लेंटिसेल्स, वहीं से बड़े ट्रीज में गैसेस एक्सचेंज होता है। और तीसरा पॉइंट ये है कि कुछ प्लांट्स में रूट के सरफेस से भी गैसेस एक्सचेंज होता है। तो ये हो गया तुम लोगों का पूरा का पूरा Respiration, वो भी अच्छे से। तो जितनी भी मैंने तुम लोगों को बातें बताई वो यहाँ पे नोट्स के फॉर्म में अवेलेबल है, तो तुम लोग इसको डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हो। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो और वीडियो देखते रहो।